अगर आपने ये नेक्स्ट टू थ्री मंथ्स को अच्छी तरीके से यूज नहीं किया तो Board Exams में जब आप अपनी मार्कशीट खोल के देखोगे आप अपने स्कोर से सेटिस्फाइड नहीं होगे। अगर आपके लिए आपके Board Exams कोई महत्व रखते हैं तो ये प्लान को फॉलो कर लो बेटा, ये आपकी लास्ट अपॉर्चुनिटी है। What's up champions, welcome back to GrandAcad। और ये वीडियो होने वाला है सारी स्ट्रीम्स के बच्चों के लिए, Science के लिए, Commerce के लिए, Humanities के लिए। आपके Board Exam आने वाले हैं, आपके पास पढ़ाई करने के लिए सिर्फ तीन महीने बचे हैं, क्योंकि उसके बाद आपके Board Exam शुरू हो जाएँगे। Guys, this is a wake up call for all of you. इस वीडियो में मैं आपको एक डिटेल्ड roadmap देने वाला हूं, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम के हो, आपके कैसे भी सब्जेक्ट्स हों, ये roadmap आपको जीरो टू हीरो लेके जाने वाला है। आपके चाहे कितनी भी प्रिपरेशन हुई हो या नहीं हुई हो, ये प्लान, ये Strategy, ये roadmap आपके लिए बना है। एक ऐसा roadmap जो एक टॉपर भी फॉलो कर सकता है, एक ऐसा roadmap जो एक इंसान जिसने अभी तक बुक्स भी नहीं छुई हैं वो भी फॉलो कर सकता है, एक इंसान जिसने फिफ्टी परसेंट कंप्लीट किया है, no matter where you are in your preparation journey for class 12, you can follow this plan. तो guys, make sure that you watch this video till the end. मैं रेकमेंड करूंगा कि आप एक पेन और पेज के साथ बैठो, सारी चीजों को नोट डाउन करो और मेरे साथ ये प्लान बनाओ। मैं आपको एक टेम्पलेट दूंगा, एक पूरा प्लान दूंगा, but I need you to also provide your own input to personalize it to your own skills and liking. सबसे पहली बात डिस्क्लेमर दे दूं, इस स्टडी roadmap में हम अज्यूम कर रहे हैं कि आपके पास पांच मेन सब्जेक्ट हैं, आपके पास छठा सब्जेक्ट है तो आप इसे बिल्कुल इंक्लूड कर लेना, आप इसे बाद में पढ़ सकते हो, पहले पढ़ सकते हो, लेकिन सबके पास पांच मेन सब्जेक्ट होते हैं, ये अजम्पशन है, और पांच मेन सब्जेक्ट को ही हम स्ट्रेटेजाइज करने वाले हैं। अगर आपके पास कोई छठा सब्जेक्ट है तो वो आप थर्ड मंथ में इंक्लूड करना, मैं आपको पहले बता रहा हूं। Some more important things for you to know before you actually start and follow through with this roadmap. Number one, this is going to interfere with your pre-boards prep. I am saying this for people जिनको बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी है। अगर आपने थोड़ी पढ़ाई करी है तो आप pre-boards निकाल लोगे, एंड अगर आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर रखी है आप फिर भी ये roadmap फॉलो करना बेटा फॉर your boards revision, ये बहुत ज़्यादा मैनेजेबल है, ठीक है। तो जिन्होंने भी पढ़ाई कर ली है ये roadmap फिर भी देखो, ये आपको रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, रिवीजन के लिए ये बहुत बढ़िया होगा। नंबर टू, जो बच्चे बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करी है जिन्होंने अभी तक, उन बच्चों के लिए बेटा first of all pre boards में ऑब्वियसली आपको इतना हाई स्कोर एक्सपेक्ट नहीं करना है क्योंकि आपका सिलेबस ही नहीं हुआ है। अगर आप ऐसे बच्चे हो जो अभी जाग रहे हो then आपको ओके होना पड़ेगा with scoring less in your pre boards, लेकिन that doesn't matter. Pre boards एक प्रैक्टिस एग्जाम है, अगर आप इस roadmap को फॉलो करते हो तो जो एग्जाम एक्चुअली मैटर करता है, the board exam, उसमें आपके बहुत बढ़िया नंबर आएंगे। थ्री, अगर आप एक ऐसे बच्चे हो जिसकी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट प्रिपरेशन हुई है, प्री boards को बिल्कुल देते रहो, लेकिन आप फिर भी इस प्लान को फॉलो कर लो, इससे आपकी रिविजन भी होती रहेगी of the aspects that you already mastered, और जो आपने नहीं पढ़ा है वो भी आप इस roadmap के थ्रू पढ़ लोगे in a very sustainable fashion. Roadmap को फॉलो करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो मैं roadmap देने वाला हूं वो मंथ वाइज होने वाला है, लेकिन मैं आपको एक वीक वाइज चीज बता दूं।
मंडे टू सैटरडे हम पढ़ाई करेंगे और जो भी हमने मंडे टू सैटरडे पढ़ा है संडे को उठ के हम वो बैठ के सब कुछ रिवाइज करेंगे। Revision is also important and आपको संडे को एक डेडिकेटेड रिविजन डे बनाना पड़ेगा। Let's talk about November, December and January, तीन महीने जो हमें मिल रहे हैं फॉर our board exams, क्योंकि फेब्रुअरी में हमारे Board Exam शुरू हो जाएंगे। थोड़े दिन मिलेंगे फेब्रुअरी के, बट उसमें आप अपने फर्स्ट Board Exam की तैयारी कर रहे होगे। So these three months are going to decide कि आपकी मार्कशीट में 95 लिखा हुआ आएगा, 98 लिखा हुआ आएगा या फिर 60 लिखा हुआ आएगा। By the way, before we start this roadmap, आपके Board Exams के लिए मैं बहुत हार्ड वर्क कर रहा हूँ, पूरी GrandAcad की टीम बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रही है। अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसे और वीडियोस आपके पास आते रहेंगे। हम Board Exams में आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया नंबर ला के देंगे। We will help you do that. Let's kick off this road map and strategy with November. अब हम नवंबर में क्या करने वाले हैं बेटा, चाहे आप Science के हो, Commerce के हो, Humanities के हो, अभी सोचो, लिखो आपके सबसे ज्यादा डिफिकल्ट दो सब्जेक्ट्स कौन से हैं, the two subjects you find most difficult. Science के हो, it can be physics and chemistry, humanities के हो, it can be history and psychology, if you are from commerce it can be accounts and economics. ये दो सब्जेक्ट अभी के अभी लिखो, ये कौन से सब्जेक्ट्स हैं, नवंबर में हम इनको पढ़ने वाले हैं। स्टार्टिंग से, चाहे आपकी कुछ भी प्रिपरेशन हो, आप रिविजन स्टेज पे हो या फिर आप स्टडी कर रहे हो शुरू से, जिसमें आपको थोड़ा स्ट्रगल होगा, लेकिन हमें स्ट्रगल एम्ब्रेस करना है। दिन के 8 से 10 घंटे हमें बैठना है पढ़ने के लिए, क्योंकि और कोई चारा नहीं है। हम दो सब्जेक्ट लेंगे। बाय the way guys, अभी कभी कमेंट करो, this is an exercise कि आपको दो सबसे ज्यादा टफ सब्जेक्ट्स कौन से लगते हैं और दो सबसे ज्यादा इजी सब्जेक्ट कौन से लगते हैं। कमेंट डाउन बोलो, I really want to know. First 15 days of November हम पढ़ने वाले हैं द हार्डेस्ट सब्जेक्ट। आपके लिए कोई भी हार्डेस्ट सब्जेक्ट हो सकता है, हिस्ट्री हो सकता है, अकाउंट्स हो सकता है। 15 दिन हमें देने हैं, हमें बैठना है, डेली टारगेट्स बनाने हैं। होपफुली हम 1 से 2 चैप्टर निपटा रहे हैं एक दिन में, चाहे आप यूट्यूब से पढ़ रहे हो, आप कहीं ट्यूशन ले रहे हो, आपने GrandAcad के कोर्सेज ज्वाइन कर रखे हैं, आपको उस मटेरियल को लेके 1 से 100% तक हर चैप्टर पढ़ना है 15 दिनों में। आपके लिए सबसे हार्ड सब्जेक्ट है which is going to take place in the first 15 days of November. Then in the latter half of November, जो 15 दिन नवंबर में बचेंगे वो हम यूज करेंगे for our second hardest subject. वो सबके लिए अलग हो सकता है, मैं ये नहीं बता सकता आप कौन सा चुनो, बट फॉर एग्जाम्पल मैं ट्वेल्थ में होता तो मेरे को सेकंड हार्डेस्ट लगता इकोनॉमिक्स, ओके, तो मैं इकोनॉमिक्स को कर रहा होता, मुझे हार्डेस्ट लगता मैथ्स, तो मैं मैथ्स पहले कर रहा होता। अब एक बात बता दूं, जिसके पास भी मैथ्स है बेटा, मैथ्स इन 3 महीनों में हमें रोज एटलीस्ट 1 से 2 घंटे पढ़नी है। मैथ्स में आपको रोज प्रैक्टिस लगानी है, तो आप मैथ्स को हार्ड सब्जेक्ट में काउंट मत करो। अगर आपकी मैथ्स बहुत ही गंदी, आपने समहाउ पूरे साल में पढ़ी नहीं है मैथमेटिक्स, फिर आप काउंट कर सकते हो। लेकिन अगर आप मैथ्स पूरे साल पढ़ते हुए आ रहे हो कि देखो यार it's not possible कि आपने मैथ्स बिल्कुल नहीं पढ़ी if you have maths in twelfth, so आप मैथ्स डेली 1 से 2 आवर्स करोगे, ठीक है, समझ आ गया। नवंबर में 15 दिन हार्डेस्ट सब्जेक्ट, उसके बाद 15 दिन सेकंड हार्डेस्ट सब्जेक्ट। मैथ्स है, रोज 1 घंटा देना है। अब इंग्लिश के लिए मैं आपको पहले बता दूं, इंग्लिश सबके पास है, या तो इंग्लिश होगी या हिंदी होगी आपके पास। रोज 15 मिनट सोने से पहले मैं आपको एक टास्क दूंगा कि आपको चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। कोई भी चैप्टर उठा लो, एनसीईआरटी को पढ़ो, जो वर्ड समझ नहीं आ रहे उन्हें गूगल करो, और बस चैप्टर को पढ़ो। तीन महीने हैं इंग्लिश के लिए बहुत बढ़िया स्कोर लाने के लिए, it's more than enough. By the way GrandAcad का आप कोर्स भी ले सकते हो, प्रो मैक्स इंग्लिश कोर्स, उसमें हम आपको सारा स्ट्रेटेजाइज करके दे देंगे, इंग्लिश में आपके बढ़िया नंबर आ जाएंगे। अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हो इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लो या डिस्क्रिप्शन में चले जाओ या फिर हमारी ऐप डाउनलोड कर लो। अब हमें पढ़ना कैसे है? We need to focus on rote learning the definitions, we need to be very future oriented. अगर आप सीयूईटी दे रहे हो तो आपको डेफिनेशंस, क्रोनोलॉजी, इन सबको अभी से लर्न करना शुरू कर देना चाहिए। हमें सैंपल पेपर्स यूज नहीं करने, सैंपल पेपर्स का कोई ऐसे बेनिफिट नहीं होता है। अगर आप सैंपल पेपर्स यूज करना चाहते हो उसके लिए बाद में हम करेंगे, उसके लिए एक सेक्शन आएगा, wait for it, don't rush. लेकिन हमें क्या पढ़ना है, अभी हम रिवाइज कर रहे हैं तो हम जैसे भी पढ़ सकते हैं स्टार्टिंग से फिनिश। अगर आप अभी शुरू कर रहे हो बेटा और आप इस roadmap को फॉलो कर रहे हो फॉर कंप्लीटिंग योर सिलेबस, तो उसके लिए हमें कैसे पढ़ना है, रोट लर्न करनी है सारी डेफिनेशन, सारे इंपॉर्टेंट पास्ट ईयर क्वेश्चंस अगर हमें दिखते हैं किसी बुक में हमें पता चल रहे हैं या फिर हमारी टीचर ने हमें बताए हैं, उनके हमें आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। जो भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हर बार आती हैं, like principles of management in business studies, circular flow of income in economics, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट जो बहुत बेसिक हैं जो Board Exam में पूछे जाते हैं, उन्हें हमें ज़्यादा टेंशन देनी है। क्योंकि हम पंद्रह पंद्रह दिन दे रहे हैं एक सब्जेक्ट को, it's actually way more than enough for subject mastery. So हमारा एम होना चाहिए कि हम एक सब्जेक्ट को इतनी अच्छी तरीके से पढ़ें कि हम वो जीरो टू हंड्रेड ले जाएं, चाहे हम रिवाइज भी कर रहे हों, इससे हमारी हंड्रेड परसेंट स्कोर करने की कैपेबिलिटी बन जाएगी। अगर आप पढ़ाई अभी शुरू कर रहे हो तो आपके लिए पंद्रह दिन तो बेटा मिनिमम है, और पंद्रह दिन में आपको आठ घंटे तो पढ़ना ही पड़ेगा। पढ़ना छोड़ो, आठ घंटे बैठना तो पड़ेगा। आप बोल रहे होगे सर पंद्रह पंद्रह दिन तो हो गया, लेकिन मेरे हार्डेस्ट सब्जेक्ट में भी ऐसे चैप्टर्स हैं जो मेरे को बिल्कुल अच्छी तरीके से आते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको बिजनेस स्टडीज हार्डेस्ट लगती है और आपको फर्स्ट फाइव चैप्टर्स बहुत अच्छी तरीके से आते हैं, तो आप उनको छोड़ दो, पहले आप वो चैप्टर्स करो जिनके ऊपर आपकी मास्टरी बिल्कुल नहीं है, जो वो आपको टफ टफेस्ट लगते हैं, टफेस्ट वाले पहले करो। Remember this strategy is called eating the frog first. हम not only नवंबर में अपने सारे हार्ड सब्जेक्ट्स निपटा रहे हैं, we are also focusing on the chapters we find hard. क्योंकि ऐसा हो सकता है कि हमें एक सब्जेक्ट बहुत मुश्किल लगता है लेकिन कई चैप्टर्स उसमें ईजी लगते हैं, उन पर ध्यान देने की अभी जरूरत नहीं है। अब आ जाएगा दिसंबर और Board Exam भी बहुत पास आ जाएगा इस टाइम पे। तो दिसंबर पे हमें क्या करना है, we need to pick the subjects we find the easiest. Complete inverse of November. November में हमने बहुत ब्यूटीफुल तरीके से अपने हार्डेस्ट सब्जेक्ट्स निपटा लिए हैं। दिसंबर में हम करने वाले हैं the subjects we find the easiest. इसमें हो सकता है पॉलिटिकल Science एंड सोशियोलॉजी, हो सकता है business studies and physical education, इसमें हो सकता है computer science and informatics practices, कुछ भी हो सकता है जो आपको दो सबसे आसान लगते हैं इंग्लिश के सिवाय। इंग्लिश तो हम रोज पंद्रह मिनट कर ही रहे हैं। GrandAcad प्रो मैक्स के मेंबर हो तो उसमें तो हम कह ही रहे हैं कि आपके बहुत बढ़िया नंबर तो आएंगे ही। तो दिसंबर में आपकी एडवांटेज क्या है कि अगर आपको ये दो सब्जेक्ट ईजी लगते हैं तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि आपको इसमें ज्यादा चीजें आती हैं, आपने पहले भी ये ज्यादा चीजें पढ़ रखी हैं, आपके नंबर इसमें बेटर आते हैं, तो ये थोड़ा ईजी होने वाला है। हम पंद्रह पंद्रह दिन देंगे, first fifteen days to the second easiest subject and the next fifteen days to the subject we find the easiest in class 12। तो हम पंद्रह पंद्रह दिन तो दे रहे हैं, बट बेटा अगर आपको ये ईजी सब्जेक्ट्स लगते हैं ना, तो आपको एक तो सबसे ईजी सब्जेक्ट में तो आप सात आठ दिन में निपटा दोगे, maybe the second easiest subject will take more time than that, but इसमें बेनिफिट क्या है कि आप ये चीजें जल्दी निपटाओगे। नवंबर में आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन दिसंबर में जब आप अपने ईजी सब्जेक्ट्स पढ़ रहे होगे तो इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी आप। तो हम पंद्रह पंद्रह दिन तो देंगे, लेकिन वील नोटिस कि हमारा काम शायद सत्रह अठारह दिन में हो जाना चाहिए। अब देखो सब लोग मैथ्स की बात करेंगे, मैथ्स तो हम रोज ही कर रहे हैं, लेकिन इस टाइम पे अगर आपका एक्स्ट्रा टाइम बचता है और आपके पास मैथ्स जैसा सब्जेक्ट है, ठीक है, तो बेटा मैं कहूंगा जो आपका टाइम बचता है ना उसमें आप रिवीजन शुरू कर देना। फॉर एग्जाम्पल आपने अपने इजी सब्जेक्ट्स पंद्रह दिन में निपटा लिए इन दिसंबर, अब आपके पास पंद्रह दिन पड़े हैं दिसंबर के, मैं रिकमेंड करूंगा कि एक तो आप अपने प्रैक्टिकल्स के लिए पढ़ाई कर लो, दूसरी बात मैथ्स को ज़्यादा टाइम दो अगर आपके पास मैथ्स है Class 12 में, या फिर आपके पास एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपसे बिल्कुल ही नहीं होता है या फिर जिसमें डेली प्रैक्टिस चाहिए, for example like computer science हो सकता है फॉर सम पीपल, हिस्ट्री हो सकता है फॉर सम पीपल, तो आप उसको ध्यान देना। अगर आपके कोई भी दिन बचते हैं दिसंबर में उसमें आप मैथ्स की रिगरस पढ़ाई करो और जो भी आपने इन दो महीनों में पढ़ा है उसकी रिवीजन शुरू कर दो। अब आने वाला है जनवरी का roadmap और study plan. उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इंग्लिश आपके लिए सबसे बढ़िया स्कोर बूस्टिंग सब्जेक्ट हो सकता है। अगर आपने इंग्लिश को इतने घंटे दे दिए तो आपके इंग्लिश में इतने नंबर आ जाएंगे। गाइज लास्ट ईयर के GrandAcad के बैच में हमने ये अपने आंखों के सामने होते हुए देखा है, इंग्लिश ने लोगों की परसेंटेज बचा ली। भाई किसी के अस्सी मार्क्स भी आ गए, किसी सब्जेक्ट में सत्तर भी आ गए, उनके इंग्लिश में पचानवे आए थे तो उनकी सब्जेक्ट परसेंटेज ओवरऑल जो है वो बच गई। इंग्लिश को हमें इग्नोर नहीं करना है, मैंने आपको बताया आपको रोज पंद्रह मिनट विदाउट फेल इंग्लिश को पढ़ना है। इसके लिए GrandAcad के फ्री रिसोर्सेज हैं by the way on our channel, animated videos मिलेंगे हर एक चैप्टर के, तो आप वो देख सकते हो। लेकिन अगर आपको थोड़ी और पर्सनलाइज study plan चाहिए और पर्सनलाइज पढ़ाई करनी है, so I want to introduce you to the GrandAcad Pro Max Champion English Crash Course. इसमें आपको हर एक चीज मिलेगी, स्टडी मटेरियल, आपको कुछ भी और खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सैंपल पेपर, हम आपके आंसर्स को एनालाइज करके आपको बताएंगे कि आप इंग्लिश टॉपर कैसे बन सकते हो, लाइन बाय लाइन लेक्चर्स, एक एक चीज की explanation, writing skill master classes, सब कुछ for a very very little amount. Last year इस कोर्स के बच्चों के 95, 96, 97, 98, 99 आए हैं और हम आपकी भी वेट कर रहे हैं कि आप इस साल हमें ज्वाइन करो और ऐसे स्कोर्स लाओ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो अभी के अभी इस क्यूआर कोड को स्कैन करो या फिर GrandAcad की ऐप को डाउनलोड कर लो, इसमें कोर्सेज ही मिलेंगे आपको, या फिर आप उस लिंक को क्लिक कर दो जो डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है। बेटा जनवरी we gonna kick off with sample papers. Yes guys, sample papers का एक ही बेनिफिट है। सैंपल पेपर्स का बेनिफिट है कि वो हमें बता देता है कि हमारी पढ़ाई कितनी अच्छी है। सैंपल पेपर कर करके आपके नंबर नहीं बढ़ेंगे, लेकिन सैंपल पेपर करके आपको समझ आ जाएगा कि मेरे Board Exam में एक्चुअली नंबर कितने आने वाले हैं। यही बेनिफिट है। तो हम एक सैंपल पेपर ही करेंगे जनवरी में ऑफ ईच सब्जेक्ट। हमारे पांच सब्जेक्ट हैं, GrandAcad से हमने इंग्लिश पढ़ लिया उसमें सौ मान लो, लेकिन हम बाकी सारे सब्जेक्ट जो हमने नवंबर और दिसंबर में पढ़े हैं पंद्रह पंद्रह दिन लगा के, उनके हम सैंपल पेपर करेंगे जनवरी में। सो जनवरी वन टू थ्री फोर फाइव हम पांच सैंपल पेपर्स करेंगे, one of each subject that we have. अगर आपके छह हैं तो आप जनवरी सिक्स को भी ले लो। By the way, we recommend some sample papers, we are affiliated to them, so affiliate link disclosure आपको दे रहा हूं, अफिलिएट लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तक आपकी डेट शीट भी आ चुकी होगी तो आपको थोड़ा बेटर आइडिया होगा what to do in February. लेकिन start off January with sample papers, उन्हें इवेल्युएट करवाओ अपनी स्कूल की टीचर्स से। आप उनको दोगे वो खुद कर देंगे, उनको सैंपल पेपर दोगे और उनको अपनी कॉपी दोगे बिल्कुल Board Exam टाइप वाली, they will evaluate for you. उसके बाद हमें अपने नंबर देखने हैं कि मेरे इस सब्जेक्ट में कम क्यों आए, उस सब्जेक्ट में ज्यादा क्यों आए।
जिसमें ज्यादा आ रही है उन्हें तो छोड़ दो, वो आपके मतलब स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स बन चुके हैं। लेकिन जिन सब्जेक्ट में आपके कम नंबर आ रहे हैं ना बेटा, जनवरी में हमें उन पे फोकस करना है। मिड फेब्रुअरी से आपके Board Exam शुरू हो जाएंगे मोस्ट लाइकली। जनवरी में उन सब्जेक्ट्स पे आप फोकस करो जिन सब्जेक्ट्स में आपके कम नंबर आए इन द सैंपल पेपर्स, और बाकी सब्जेक्ट्स की रिवीजन जारी रखो। लेकिन I would say give 70% और 80% of the time to the subjects in which you haven't scored well. मैं कहूंगा अगर आप एम्बिशियस स्टूडेंट हो तो you should be aiming for at least 90%, 95%, ये तो रेगुलर एम्स होती हैं आजकल। लेकिन अगर आपकी ऐसी स्थिति है जिसमें आप एक सब्जेक्ट में फेल हो रहे हो तो बेटा सारी की सारी एनर्जी उस सब्जेक्ट पे लगा देना। अगर आपके ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसमें बाकी सब्जेक्ट्स में आपके 90, 95 आ रहे हैं, लेकिन दो सब्जेक्ट्स में आपके 60, 70 आ रहे हैं, तो इतनी बुरी स्थिति नहीं है। आपके पास जनवरी का महीना है, आप उन चीजों को पढ़ के बिल्कुल अपना स्कोर ऊपर ला सकते हो और Board Exam टॉपर बन सकते हो, GrandAcad चैंपियन बन सकते हो। गाइस फेब्रुअरी की डेट शीट आने के बाद हम एक साथ बैठ के प्लान करेंगे। अभी के अभी GrandAcad को सब्सक्राइब कर दो। GrandAcad के कोर्सेज आप देख सकते हो हमारी ऐप पे। There is no free material there because we really invest in our students. So if you're interested in that you can download our app और you can also check the link in the description और the pin comment. मैं रेकमेंड करता हूं अगर आपको इंग्लिश को आउटसोर्स करना है ताकि आप अपने बाकी सब्जेक्ट्स पे ज्यादा फोकस कर पाओ तो GrandAcad का इंग्लिश क्रैश कोर्स बहुत ज्यादा सूटेबल होने वाला है आपके लिए। It's gonna take a lot of weight off your shoulders. हम आपकी इंग्लिश की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकते हैं। क्यूआर कोड यहाँ पे है और डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं। डेट शीट आएगी तब मैं फेब्रुअरी का roadmap आपके लिए लाऊंगा। तो अभी के अभी GrandAcad को सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को लाइक कर दो ताकि आपके पास वो वीडियो आ जाए। पढ़ो, इस roadmap को फॉलो कर लो। I wish the best for all of you. आप बहुत बढ़िया नंबर लाओगे, बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना, no anxiety, you all are champion. Okay guys, comment down below आप और किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हो, हम हर कमेंट को देखते हैं। अगर आपके पास कोई क्वेरी है उसे भी कमेंट कर लो। And yeah will be sure to make videos on it. Alright, till next time, keep winning, you champions.